Hello everyone, my name is Vivek Mishra, currently first year MBBS student. तो ये एक डाउट physics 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 में कम मार्क्स आ रहे हैं, physics में डाउट्स आ रहे हैं, मैं मॉक में स्कोर कैसे इंक्रीज़ करें, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या हैं। तो हर बार जैसा कि मैंने शुरू में अब शुरू के हिसाब से बताया था, क्योंकि मेनली यही रहता कि आप जब आपके पास पूरा टाइम हो तो आप पूरा ही कवर करो ताकि आप अच्छा स्कोर ले जाओ। तो अभी physics में वो बहुत ही कम आ रहा हो मॉक में, 20 30 25 मार्क्स, कुछ दिमाग में स्ट्राइक नहीं कर रहा, और अब डर भी लग रहा है क्योंकि अब बचे हुए 90 डेज, तो physics में ऐसा क्या करें, आ रहा होगा ना ऐसा आपको डाउट, कभी मैंने कमेंट्स में ही पढ़ा है आपके। तो मैंने कुछ चैप्टर्स, लगभग 15 चैप्टर, 15 चैप्टर्स हैं, इंपॉर्टेंट हैं, हाई वेटेज है उनका, उस हिसाब से लिया मैंने, और जो कि थोड़ा अदर चैप्टर के कंपैरिजन में ईजी है। आप समझो, मैं ऐसा नहीं बोला बहुत ईजी है, वो चैप्टर हैं तो physics के ही, लेकिन अदर चैप्टर्स के कंपैरिजन में ईजी हैं। इसमें मैंने रोटेशनल मोशन, काइनेमेटिक्स, इनको स्किप किया, क्योंकि अगर आप इनको किसी भी वन शॉट कहीं भी देखोगे या कहीं भी लॉन्ग ड्यूरेशन वाले लेक्चर देखोगे जो बैचेस में ऑनलाइन होते हैं, एक एक महीने तक पढ़ाया जाता है और वन शॉट में वो 12-14 घंटे के होते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें कंसेप्ट बिल्ड करते हैं। मैंने वो चैप्टर बताए जिनमें उनका कंसेप्ट देखो थोड़ा यूज होगा, आई थिंक वो टीचर उसी क्लास में समझाते हैं। तो मैं ऐसा नहीं बोलूँगा जो शुरू के चैप्टर होते हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, उनसे कुछ कोई काम नहीं आएगा, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ। मैं वो बता रहा हूँ कि 90 डेज में आप किन चैप्टर में फोकस करो कि एटलीस्ट आप 90-100 मार्क्स ईजी, मैं 90 मार्क्स का बताऊंगा आपको कि 90 मार्क्स का तो आपको उनसे नीट में मिलेगा, 100 का ही मिल सकता है, है ना, 80 प्लस तो कंफर्म है, ठीक है। वो कम चैप्टर हैं और उनका ऐसा नहीं है कि वो किसी चैप्टर से इतने ज़्यादा लिंक है कि आपको वो समझ नहीं आएंगे। टीचर आप, और हाँ, आप वो लेक्चर कहाँ से देख सकते हो, आप वन शॉट भी देख सकते हो, कोई सीरीज़ का 7 से 8 घंटे का होता है। देखो थोड़ा टाइम तो इन्वेस्ट करना पड़ेगा क्योंकि 90 दिन है और 15 चैप्टर हैं, आप अपने हिसाब से, और हाँ टाइम आप अपने हिसाब से डिवाइड कर कि वो 15 चैप्टर कौन से हैं और कितने क्वेश्चन उनसे पीवाईक्यू में पूछे जाते हैं और आप क्या क्या करना उसमें, ठीक है। और हाँ मेनली आप ये ध्यान रखना कि आप देखो बैच भी फॉलो कर सकते हो उन चैप्टर्स के, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी आप वन शॉट को अगर 2 बार देख सकते हो तो बढ़िया बात है। और बाकी मैं ये कहूँगा आप अपने हिसाब से करो, आपको वो चैप्टर कब समझ में आ रहा है आप तब तक उसको देखो समझो, और वो चैप्टर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होंगे, और उनके जो कंसेप्ट अगर किसी ओल्ड चैप्टर में होंगे तो वो टीचर क्या करते हैं अपने वन शॉट में हमेशा डिस्कस करते हैं कि ये उस चैप्टर से लिंक है या वो है। तो चलते हैं हम कॉपी। तो ये सब आप देख सकते हो। ये पहले मैंने मंथ वाइज में सोचा था इसको प्लान कर दूं, फिर मैंने सोचा मैं किसी एक इंडिविजुअल स्टूडेंट के लिए नहीं बना रहा हूँ, मैं सभी स्टूडेंट्स को एक साथ लेकर ये वीडियो बना रहा हूँ कि हाँ, तो आप इससे 90 प्लस 100 मार्क्स ले जा सकते हो। अब इसमें आप डेज जो लिखे हुए हैं उनको साइड में कर दो। आपसे, आपसे कितने दिनों में ये चैप्टर कंप्लीट होंगे ये आप डिसाइड करोगे, ना कि मैं।
हो सकता है मैंने इसमें छः दिन लिखे हो, कोई बच्चा हो सकता है ना कि उसने कभी अपने, हो सकता है ट्वेल्थ में अच्छे से मॉडर्न Physics पढ़ी हो तो वो दो दिन में भी खत्म कर भाई हो सकता है, ऐसा मैं नहीं बोलूँगा कि नहीं हो सकता है, लेकिन इसके अंतर्गत तीन चैप्टर्स आते हैं, ठीक है। यूनिट वाइज ले चलें तो बहुत ही कम लगेगा फिर तो आपको। तो इसमें तीन चैप्टर्स आते हैं और ध्यान रखना इससे ड्यूअल नेचर है ना जो रेडिएशन एंड मैटर, इससे 2023 और 2022 में दो दो क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, मैंने बता रखा है। और मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, इसको मैं अपने Telegram पर इसकी फोटो डाल दूंगा, वरना आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देखो एक सेकंड, शायद ले लिया होगा आपने स्क्रीनशॉट, ओके। और ये देखो मूविंग चार्जेस मैग्नेटिज्म से तीन से चार क्वेश्चन आ सकते हैं सही में। 2021 में थ्री आए थे, 2022 में फोर आए थे, 2023 में थ्री आए थे, तो थ्री क्वेश्चन तो आप मान के चलो, ठीक है। ई एम वेव काफ़ी ईजी चैप्टर होता है, चलो अब शुरू से ले चल रहा हूँ आपको। मॉडर्न Physics जब ये आप पढ़ोगे तो आपको सही में नहीं लगेगा कि इसमें किसी चीज़ का देख तो देखो थोड़ा सा आपका लगेगा थोड़ा सा कि कंसेप्ट अप्लाई हो रहा है, लेकिन लेकिन जो भी इसमें कंसेप्ट अप्लाई हो रहे होंगे टीचर वहीं समझा रहे होंगे आपको, ठीक है। इसमें आपको कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। दो दिन दो दिन दो दिन ये तो आप अपने हिसाब से कर लोगे, ठीक है। आपको लेकिन अगर एक बार में समझ नहीं आ रहा तो मैं सजेस्ट करूंगा, क्योंकि टीचर वन शॉट में क्वेश्चन बहुत सारे प्रैक्टिस करवाते हैं। अगर मैं एम आर सर की बात करूं तो वो बहुत सारे करवाते हैं, उनके मिल जाए ठीक है, बाकी जिसके मिले आप, आपको जिनका समझ में आप हो सकता है बैच से भी पढ़ सकते हो चैप्टर्स, ठीक है। मैं आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट चैप्टर बता दे रहा हूँ, वन शॉट आप खुद देखना। अगर आपको एक बार में नहीं आ रहा आप दो बार देखो। प्रोसेस क्या होनी चाहिए, आपने वन शॉट देखा, फिर पी वाई क्यूज उठाए, लेट सपोज आपसे पी वाई क्यू नहीं बन रहे हैं, समझ रहे हो, तो आप एक बार मेरे हिसाब से देखो खुद तो थोड़ी प्रैक्टिस करनी होगी, लेकिन अब वो टाइम नहीं रहा कि आप एक एक दिन में दो दो क्वेश्चन पर एकदम फंस जा रहे हो कि एक क्वेश्चन में फंस गए, नहीं, स्किप कर सकते हो, लेकिन पी वाई क्यू को स्किप मत करना। वन शॉट वो दोबारा जाकर देखना कि सर ने वहाँ क्या कंसेप्ट बताया, या फिर जिस पर्टिकुलर क्वेश्चन में फंस रहे हो उसका सॉल्यूशन देख सकते हो। सेम ऐसा ही सेमीकंडक्टर चैप्टर है, ये भी बहुत ईजी चैप्टर में आता है, मतलब ये बोला जाता है कि हाई स्कोरिंग चैप्टर है कम टाइम में। अब ऐसा ईजी नहीं कि आपने लेक्चर देखा आपको सब समझ आ गया, नहीं, आपको इसमें भी दिमाग खर्च करना पड़ेगा अपना। तो अपने हिसाब से दिन निकालो कितने दिन में ये सारे चैप्टर्स को आप एक लिस्ट बनाओ, कौन आप कितने दिन में कर रहे होगे। पहले ही मैंने दिन लिख दिए थे कि टू डेज नहीं, फिर मैंने सोचा इनको खुद अपने हिसाब से करना। थर्मोडायनेमिक्स, इसमें भी आपको कोई ऐसा मतलब कोई रॉकेट साइंस नहीं लग रही होगी, नो कोई ज़्यादा Physics का कोई अलग फॉर्मूला जो लग रहा होगा वो सर इसी में समझा देंगे। सेम एज के टी जी, फॉर्मूला वाइज है दोनों, ठीक है, एक एक क्वेश्चन में रहता ही है कि आएगा। यूनिट एंड मेजरमेंट, इससे देखो चार क्वेश्चन भी आए हैं 2021 या 22 में, लेकिन दो से तीन तो पक्का ही मानो आप, ठीक है। और इसके भी आप दो बार वन शॉट देख सकते हो। इसमें एक एरर वाला पार्ट होता है, काफ़ी लोगों को वो टफ लगता है, लेकिन वही है, ये चैप्टर अगर आपको करना है तो एकदम स्ट्रॉन्ग करके जाना कि इनसे आपके क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए, वरना फिर क्या ही एट्टी प्लस क्या ही हंड्रेड मार्क्स आएंगे, समझ रहे हो आप Physics में। वेव, वेव और वेव ऑप्टिक्स साथ में रख दिए, ये दोनों ऐसे अब कई लोगों को टफ लगते हैं, लेकिन मैंने इनके पी वाई क्यू अगर आप करोगे तो आपको लगेगा कि ये चैप्टर ईजी में आते हैं। अगर आप सही में एक बार ट्राई करना मेरे कहने पे, वेव और वेव ऑप्टिक्स, ठीक है, ट्राई क्या करना, अच्छे से पढ़ के देखना, वेव हो या वेव ऑप्टिक्स। देन आप पहुंचते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी।
इससे 2023 में पाँच क्वेश्चन आए हैं। बिलीव नहीं हो रहा तो आप अपनी पीवाई की बुक उठाओ और देखो, 22 में भी काफ़ी आए हैं, इक्कीस में काफ़ी, शायद 22 में थोड़े कम आए थे, 21 में भी तीन प्लस क्वेश्चन आए होंगे इससे। ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन से एक से दो एक क्वेश्चन पक्का रहता है हमेशा। और ग्रेविटेशन भी आप सोच रहे हो कि ऐसा आपको, अगर आप पढ़ो तो आपको लगेगा नहीं कि इसके लिए मेरे को पुराना चैप्टर करना पड़ेगा। सेम एज अल्टरनेटिव करंट, ठीक है। तो ये जिस सीक्वेंस में मैंने रख रखे हैं आप उस सीक्वेंस में पढ़ने का ट्राई कर सकते हो। मतलब मैं ऐसे ही जस्ट मैंने रिवीजन जब किया था ना कि मेन मेन इंपॉर्टेंट चैप्टर है तो ऐसे ही किया था अपने टाइम में, लेकिन तुम अपने हिसाब से सीक्वेंस रख सकते हो, ये सीक्वेंस भी बढ़िया रहेगा, ठीक है। इसके बाद alternative current, then EMI electromagnetic induction, इससे और ईएम वेव, और इन दोनों से तो मैं गारंटी लेता हूँ इनसे फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आता है यार। या तो थ्योरी आ जाएगी स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन, या आपका क्वेश्चन आएगा फॉर्मूला वाइज। और मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, इसको मैंने ज़्यादा टाइम दिया है क्योंकि इसमें थोड़े से मतलब आपको जब आप पढ़ोगे ना तो आपको लगेगा कि यार हाँ थोड़ा सा टफ है, लेकिन फिर ध्यान से रखना इसका कि इसमें तीन क्वेश्चन पक्के रहते हैं। तो देख सकते हो आप थ्री चैप्टर्स, बेसिकली ये छोटी सी यूनिट होती है लेकिन फिर भी three chapter, four five six seven eight nine, ठीक है, ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen. सही में अगर आपने ये चैप्टर्स कर लिए, थैंक यू बोलोगे आप। 80 प्लस एट्टी प्लस मार्क्स कहीं नहीं जा रहे, और क्या पता 100 का भी इनसे आ जाए। तो जिनके सही में कम मार्क्स आ रहे हैं, जिनको उम्मीद ही नहीं है, और जिनके जो अभी स्कोर कर रहे हो अच्छा 100 110 ऐसे, तो भाई तुम तो पूरे एफर्ट लगाओ, सारे चैप्टर्स करो। इसके बाद तुम अपना basically electric field, charges and potential ये कर सकते हो तुम। रोटेशनल मोशन से भी तीन से चार क्वेश्चन आते हैं। अब लोग बोलेंगे बोलेंगे वो चैप्टर क्यों नहीं रखे, कई लोगों को वो ईजी भी लगते होंगे, आपने वो नहीं रखे, आपने तो ये चैप्टर रख दिए। तो यार ये सही में ईजी है, समझ रहे हो, सही में ईजी है, सही में कम टाइम में ये प्रिपेयर हो जाएंगे। बाकी आपके पास और अब इसके बाद और टाइम बच रहा है तो उसके बाद आप कर सकते हो। अब इन चैप्टर्स को करने के बाद भी आपके पास और ज़्यादा टाइम बच रहा है, तो मेरे हिसाब से आप कर सकते हो फिर electric charge field and potential, और वो रोटेशन मोशन पे जा सकते हो, काइनेमेटिक्स कर सकते हो, और जितने भी वर्क एनर्जी पावर कर सकते हो, वो कुछ लोग कुछ लोग कहेंगे आपने वो नहीं डाला। तो यार N L M, N L M में टीचर कितना सारा कुछ पढ़ा देते हैं, और इस साल शायद एक दो क्वेश्चन ही आए, मतलब उससे कम। अब ऐसा नहीं अगले साल आ भी सकते हैं, देखो ये प्रिडिक्शन होती है, आप ऐसा नहीं पूरा, लेकिन इससे तो आप मानो कि 80 मार्क्स का तो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये चैप्टर्स आप करके जाओ, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, है ना। और वैसे शायद मैंने देखा था, चेक किया था, कोई रेड्यूस सिलेबस वाला इसमें चैप्टर होगा नहीं, लेकिन अगर होगा तो आप हटा देना। वैसे अच्छे से पढ़ाई करो, और जो भी आपको चैप्टर्स के बारे में जानना हो कि काइनेमेटिक्स मोशन पढ़ें तो कैसा पढ़ें, तो मैं बता दूंगा। और हाँ, क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मैं और बता दूं तो हाँ, क्वेश्चन जैसे बात करता हूं अब, क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको इन सारे क्वेश्चन की कहाँ से करनी है, तो आप पहले तो आपको सबसे पहले जो टीचर ने क्लास नोट्स में करवाया है वो मस्ट है, वो क्वेश्चन आपको जितनी बार कर सकते हो वो प्रैक्टिस करने हैं। देन उसके बाद पी वाई क्यूज पर आ जाना है आपको, और आपके मॉक टेस्ट में जो इन चैप्टर से क्वेश्चन आ रहे होंगे वो आप सभी करना ध्यान से।
और अगर जो आप वन शॉट सीरीज फॉलो कर रहे हो वो क्वेश्चन दे रहे हैं आपको फिफ्टी, फिफ्टी सिक्सटी कि ये इस पूरे चैप्टर से ही पूरी, अ, मतलब इस वन शॉट से ये क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्सटी, तो आप वो भी कर सकते हो। लेकिन पहले आपको क्या करना है, क्लास नोट्स के क्वेश्चन, पी वाई क्यूज और mock test के क्वेश्चन, इनफ। ठीक है, थैंक यू।